नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने इस वीडियो में। और ntpc के ज्वाइनिंग में जो सब मेनली डॉक्यूमेंट लगना था वो सारा हो गया है मेरा कंप्लीट। काफ़ी परेशानी हुआ, मतलब चार पाँच दिन से ऐसा हो गया मेरा कि दिन का खाना मतलब नहीं हो पा रहा था। कहीं भी जाते थे तो ऐसा नहीं कि दस मिनट में काम हो जाएगा, चार घंटा पाँच घंटा बैठा देता था। मतलब ये कहता भी नहीं था कि पाँच घंटे के बाद आइएगा, नहीं बैठिए ना, एक घंटे में साहब आ जाएंगे, एक घंटे में वो कर देगा। करते करते पूरा दिन मेरा निकल जाता था और डायरेक्ट कोई करता ही नहीं था। जैसे कोई गजेटेड रैंक का है ना, जैसे एस डी एम है, तो बताया भी थे हालांकि कि वो बोलेगा बी डी ओ से करवा के आइए, बी डी ओ बोलेगा पंचायत समिति या पंचायत सचिव से करवा के आइए, पंचायत सचिव बोलेगा आपको हम जानते नहीं हैं, आप मुखिया से करवा के आइए। मतलब एक साइन देखो इस पर कितना भरा हुआ है पूरा, मतलब पूरा खिचड़ी बना दिया गया है। कोई अच्छा डायरेक्ट कर देता तो कितना अच्छा रहता। जैसे लास्ट एजुकेशन का देखो आप कितना अच्छा है, सरल भाषा में ये कर दिया गया है, लेकिन इसमें पूरा खिचड़ी बना दिया है। तो काफ़ी परेशानी हुआ करने में, और मेरे से तो अधिक दिक्कत उन लोगों का हुआ होगा जिनका टेक्निकल पोस्ट था, गुड्स गार्ड वाला सब। टेक्निकल तो नहीं है पर ट्रेनिंग उसमें अधिक है, उसमें बयालीस सौ ग्रेड पे का सैलरी स्लिप मांगा जा रहा है। तो गजेटेड ऑफिसर का साइन मुश्किल है, उसका सैलरी स्लिप कहाँ से आएगा। तो काफ़ी ये मुश्किल चीज़ है, थोड़ा इस पर मतलब चेंज करना चाहिए क्योंकि कुछ ज़्यादा ही परेशानी है। खैर जो भी है, डॉक्यूमेंट बन गया। अब ग्यारह तारीख को वहाँ ज्वाइनिंग है तो कल चलेंगे, कल का टिकट है ट्रेन का ही, और दस को पहुँचेंगे, फिर वहाँ पे रूम लेंगे, साझा किया जाएगा आगे क्या होता है, क्योंकि उसमें भी ज्वाइनिंग में भी पाँच छः दिन का टाइम लग जाता है, तो वहाँ होटल वोटल में ही रहना पड़ेगा। अभी कुछ लोग कमेंट में ये पूछ रहे थे, कुछ पूछ क्या रहे थे, बहुत अच्छा भी था, पर नेगेटिव कुछ ये कमेंट था कि आपको तो ग्रुप डी में ही हुआ होगा ये सब चीज़। उसको देख के ना नीचे कुछ और कमेंट रहता था, जो लोग काफ़ी डिसअपॉइंटेड हो जाते थे। एक चीज़ सीधा समझिए, ग्रुप डी का मैं भी दौरा था, दौड़ने में नहीं हुआ मेरा। कोई भी नौकरी ख़राब नहीं होता, बेरोजगार के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है नौकरी होना। बाद में वो देखता है पोस्ट कौन सा अच्छा है कौन सा ख़राब है, लेकिन उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है नौकरी। मेरा तो ntpc में हुआ, अगर मेरा ग्रुप डी एम टी एस किसी में भी होता ना, तब भी मैं खुश ही रहता, ठीक है। तो इसीलिए अगर आप ये सोच रहे हैं ना कि इसको हम ये सब बोल देंगे तो ये उदास हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, मेरे लिए सरकारी नौकरी इंपॉर्टेंट था। मैं सबका एग्ज़ाम देता था और सब में क्वालिफाई लगभग करता ही था, फाइनल में नहीं होता था, जैसे ग्रुप डी में भी नहीं हुआ। तो जो होता है किस्मत में, हमको ऊपर वाले पे यकीन है, जो होता है अच्छे के लिए होता है, होता तो भी ठीक है, नहीं होता तो भी ठीक है। और ये जो लोग बुरा भला कहते हैं ना, चाहे ग्रुप डी हो या एम टी एस हो, इस सब का बुरा भला वही कहता जिसका कोई बेस नहीं होता, यकीन मानो इस चीज़ को। नहीं तो जो यूपीएससी क्वालिफाई है ना, वो भी ग्रुप डी का बुरा नहीं करेगा इसके लिए कि तुम ये इस पोस्ट पे हो, क्योंकि वो भी जानता है स्ट्रगल सबका एक जैसा ही है, सब अपना पूरा पावर ही लगाया हुआ है और उतना आसान नहीं होता ये चीज़, ठीक है। तो अगर आप ये सोच रहे हो कि ये सब बुरा बोल के मेरे पे कोई फ़र्क पड़ जाएगा, मेरे लिए सबसे ज़रूरी था सरकारी नौकरी, चाहे जिस भी पोस्ट पे हो। और जहाँ तक की बात है पैसे का, तो चाहे यार किसी भी पोस्ट पे हो, सरकारी नौकरी में जितना वेतन मिलता है ना, उससे अधिक आप अलग-अलग प्लेटफॉर्म से कमा सकते हो, ठीक है, चाहे शेयर मार्केट हो या फिर अधिक कमा लेता है, ठीक है। तो वो उतना ज़रूरी नहीं होता है, मेन होता है आपका संतुष्टि का। तो और खैर आपसे भी अगर कोई ये चीज़ कहता है ना कि यार ये तुम इस पोस्ट पे हो, इस पोस्ट पे हो, वो वही बात बोलता है, ये चीज़ वही बोलेगा जो किसी काम का नहीं होता। मोहल्ले में सबसे अधिक क्रिटिसाइज वही बच्चे को करता है जो गांव में देखिएगा नल्ला की तरह घूमता रहेगा ना, वही सबसे पूछेगा तुम क्या कर रहे हो। तो हम उसका आज तक कभी ना वैल्यू किए हैं और आगे तो नहीं करेंगे, ठीक है। सब पे उतना ध्यान नहीं दीजिए, खुश रहिए, ठीक है। अपना ज़िंदगी अपने तरीके से जिए। आगे क्या होता है साझा किया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।